hair growth तो जैसे रुक ही गई है, बेबी हेयर आते तो हैं लेकिन झड़ जाते हैं, हेयर लाइन पीछे भागती जा रही है, क्राउन एरिया के बाल इतने कम हो चुके हैं कि बिल्कुल चंपू लगते हैं। क्या आप कोई ऐसे जन है जिनको इनमें से एक या मल्टीपल परेशानी है? तो आज के वीडियो सिर्फ आपके लिए है। पूरी वीडियो को ध्यान से समझेंगे और उसके बाद एग्जीक्यूट करेंगे तो यकीन मानिए hair growth आपकी हो जाएगी और आप हमारे। जी हाँ, पूरी वीडियो को ध्यान से देखकर समझकर ही एग्जीक्यूट कीजिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और वीडियो पसंद आए तो गिव it a thumbs up. आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और बहुत पॉजिटिव हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है प्रेरणा, चैनल का नाम preity prerna। बेहतरीन do it yourself remedies मैं यहाँ शेयर करती हूँ related to hair care, skin care and health care, जिनका इस्तेमाल करके मेरा परिवार बहुत खुश है। तो आप भी परिवार का हिस्सा बनना अवश्य कंसिडर कीजिएगा। नीचे एक लाल रंग का बटन है जिस पर सब्सक्राइब लिखा है, बिल्कुल मुफ्त है, क्लिक करते ही आप परिवार का हिस्सा बन जाएंगे। बगल में बेल आइकन है, अगर आप उसको क्लिक करते हैं तो मेरे फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते हैं और आप टाइमली यहाँ पर आ पाते हैं। आज के वीडियो में जैसा कि मैंने इंट्रोडक्शन में आपसे कहा, मैं hair growth challenge आपके साथ शेयर कर रही हूँ। And when I say challenge, it is something जिसके लिए आपको रेगुलर रहना पड़ेगा, डिसिप्लिन्ड रहना पड़ेगा, धैर्य रखना पड़ेगा और बिल्कुल भी डाउट नहीं करना है। इसीलिए मैं कहती हूँ कि पूरी वीडियो को ध्यान से सुनिए, क्योंकि मैं हर चीज़ के प्रॉज एंड कॉन्स भी आपको बताती रहती हूँ कि कौन ट्राई कर सकता है, कौन ट्राई नहीं कर सकता है, किस अवधि तक, किस मात्रा में। इसीलिए पूरी डायमेंशंस को जानने के बाद डिसिप्लिन वे में धैर्य रखते हुए अगर आप इस रेमेडी को करते हैं तो 30 दिनों में आपको विजिबल चेंज दिखेगा और आपको दिखेगा कि आपके बालों में जो बेबी हेयर आ रहे हैं वो गिर नहीं रहे हैं बल्कि और हेल्दी वे में ग्रो कर रहे हैं। तो अगर चैलेंज लेने के लिए रेडी हैं तो जल्दी से अपनी नोटबुक और पेन रेडी कर लीजिए नोट्स लिखने के लिए कि आज आपको क्या करना है। तो आज का जो हमारा hair growth challenge हम फॉलो करने वाले हैं, इसके दो स्टेप्स होने वाले हैं, जिसके लिए हमें एक टोनर प्रिपेयर करना है और एक hair oil प्रिपेयर करना है। दोनों को प्रिपेयर करने के लिए जिन इंग्रेडिएंट्स की हमें आवश्यकता पड़ेगी वो होपफुली आपके घर में मौजूद होंगे, लेकिन अगर मौजूद नहीं है तो सभी चीजों का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी। प्लीज कंसिडर कि आप वहां से उसको परचेज कर सके। वैसे तो अगर आप अपने नियर बाय ग्रोसरी में पता करेंगे तो वहां पर भी ये सभी इंग्रेडिएंट्स आपको आसानी से मिल जाएंगे, कोई ज्यादा परेशानी आपको नहीं होगी। सबसे पहली चीज जो आपको प्रिपेयर करनी है वो है एक हेयर टोनर, जिसका इस्तेमाल आप जब कंफर्टेबल हैं तब कर सकते हैं, नहाने के बाद, नहाने से पहले, सोते समय या उठते ही साथ, आप जैसे कंफर्टेबल हैं तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो है इसका सीक्रेट कि क्यों आपके बाल उगेंगे। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर हम टोनर बनाने के लिए करने वाले हैं वो है रोजमेरी लीव्स। अगर आपके पास फ्रेश लीव्स हैं तब तो कहने ही क्या, उनका इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज आप ड्राइड रोजमेरी लीव्स का यहाँ इस्तेमाल करेंगे। रोजमेरी लीव्स के बारे में मैं बहुत सारी वीडियोस में आपको बता चुकी हूँ, बट अगेन मैं रिवाइज कराना चाहती हूँ कि रोजमेरी ही वो ताकतवर इंग्रेडिएंट है जिसने मिनॉक्सिडिल, जी हाँ वही वाला, वही वाली दवाई जो कि एलोपेशिया में दी जाती है, वही वाली दवाई जो कि आपके सीवियर hair fall में आपको डॉक्टर्स एंड डर्मेटोलॉजिस्ट प्रिस्क्राइब करते हैं, जो hair growth में आपको हेल्प करता है। तो rosemary essential oil, rosemary leaves, rosemary के एक्सट्रैक्ट्स ने मिनॉक्सिडिल को बीट कर रखा है, इसीलिए प्लीज मेक श्योर कि आप रोजमेरी का सेवन भी करें। जस्ट बॉयल योर पोटेटोज, इसमें ड्राइड रोजमेरी डाल दीजिए हल्का सा भून भान के, एंड देन कंज्यूम इट। खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट होता है और जब आप लगाते हैं तो आपके बालों को एक्सटर्नली भी वो ताकत मिलती है कि वो आसानी से ग्रो कर सके। दूसरा इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है curry leaves, यानी कि कड़ी पत्ता। मुझे बताने की कतई आवश्यकता नहीं है, मेरे परिवार के बहुत सारे लोग यहाँ पर टेस्टिमनी लिख सकते हैं कि मात्र कड़ी पत्ते के सेवन से, च्यू करके उसका जूस गल्प करने से उनका hair fall सबसाइड हो गया। जी हाँ, आप प्लीज फैमिली जिसको भी हेल्प हुआ है नीचे लिखकर अवश्य बताइए। जो नए लोग आते हैं ना चैनल पर वो डाउट करते हैं कि अरे ऐसे कैसे बोल रहे हैं, तो आप नीचे चेकआउट कीजिए, फैमिली ने डेफिनेटली लिखा होगा कि curry leaves कितना ताकतवर है। तो इन्हीं दो ताकतवर चीजों का हम इस्तेमाल करने वाले हैं आपके बालों को ग्रो करने के लिए। फॉर द प्रिपरेशन सबसे पहले आपको एक पैन लेना है और इसमें आपको लेना है एक कप पानी। ये मेजरमेंट वाला एक कप है, इससे आप एक कप पानी ले लीजिए और इसमें आपको लेना है one tablespoon of rosemary leaves, one tablespoon of curry leaves. मैंने दोनों ही ड्राइड यहाँ लिए हैं। अगर आपके पास फ्रेश हैं तो यकीन मानिए वो ज़्यादा बेहतर है, मतलब बेहतर है, आप उनका इस्तेमाल कीजिए। और इसको आप अच्छे से खौला लीजिए जब तक ये आधा ना रह जाए। आपने एक कप पानी डाला है, जब ये आधा कप रह जाए आपका टोनर बनकर रेडी हो चुका है। इसको आप स्ट्रेन कर लीजिए, ठंडा होने दीजिए और एक स्प्रे बॉटल में ले लीजिए। आप जैसे कंफर्टेबल हैं, स्प्रे बॉटल में या पंप बॉटल में या जैसे भी। एंड इसके बाद आप इसको अच्छे से अपनी पूरी roots पर, चाहे तो लेंस पर भी लगा सकते हैं, पर हम चाहते हैं ग्रोथ जो कि रूट से होती है, इसीलिए आप पार्टीशन करते जाइए और पूरे बालों में अच्छे से स्प्रे कर लीजिए। ये टोनर अपने आप में कितना भी एक्सपेंसिव टोनर आप लेकर आ जाइए, मेडिकेटेड टोनर्स लेकर आ जाइए आप, मतलब I can challenge any toners that you have used. आप इसको ट्राई कीजिए, लेकिन एक बार इस्तेमाल करके अरे हमें तो कुछ नहीं हुआ वो वाला नहीं, डिसिप्लिन्ड वे से फॉलो कीजिए एवरी सिंगल डे, एंड आप खुद आकर बोलेंगे कि भाई क्या कमाल की चीज़ बताइए, कमाल की चीज़ें नेचर में ऑलरेडी अवेलेबल है, हम ही ज़्यादा अगड़म शगड़म करके ख़राब कर देते हैं। So this is the first step which is a great toner, जिसको आप जब कंफर्टेबल हैं तब लगाइए। मोस्ट ऑफ द टाइम हफ्ते में ये आपके बालों में डेफिनेटली होना चाहिए। डन। इसके बाद आता है स्टेप नंबर टू, जिसके लिए एक hair oil हम प्रिपेयर करेंगे जो कि इस टोनर के काम को और ज़्यादा अच्छा करेंगे, और ज़्यादा अच्छे से काम होता है, और ज़्यादा स्पीड हो जाती है, स्पीडी हो जाता है प्रोसेस। बस वही यहाँ पर होने वाला है विद द hair oil. इस ऑयल को प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो आपको चाहिए वो है एक बेस ऑयल। अब ये बेस ऑयल अलग-अलग तरीके के लोग अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप कोकोनट ऑयल ले सकते हैं जो कि मोस्टली न्यूट्रल होता है और सबको ही सूट करता है। नहीं, हमें तो बहुत ही फास्ट ग्रोथ चाहिए, आप ले लीजिए आमंड ऑयल। आमंड ऑयल तो आपको पता है अकेला ही इतना ताकतवर है, इसको जब ताकत और मिल जाती है तो, तो ये कमाल ही कर देता है। तो आप ये ले सकते हैं। आर्गन ऑयल बहुत एक्सपेंसिव है, आई अंडरस्टैंड, लेकिन आर्गन ऑयल की जो पेनिट्रेशन है, आर्गन ऑयल का जो, अ, सीरम जैसा स्ट्रक्चर है, ये अपने आप में इन्फ्यूजन के लिए भी बहुत अच्छा है और रिजल्ट्स देने के लिए तो कमाल है ही। तो आप इनमें से कोई भी ऑयल ले सकते हैं। अगर आप किसी बहुत ठंडे प्रांत में रहते हैं तो आप सेसमे ऑयल यानी कि तिल के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Now it is up to you कि आप कौन सा वाला इस्तेमाल करना चाहते हैं। मैं यहाँ पर कोकोनट ऑयल का बेस ले रही हूँ। एक कप मैंने यहाँ पर ऑयल लिया है और इसमें आपको लेना है दो इन्फ्यूजन जो कि होने वाले हैं रोजमेरी की ड्राइड लीव्स और curry leaves की ड्राई लीव्स। देखा, आपने टोनर बनाया, आपको फ्रेश एकदम से यू नो, अ, बहुत माइल्ड है एक्चुअली, वो फ्रेश तो है ही लेकिन माइल्ड भी है। Oil is going to be बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में लगने वाला है, तो इसीलिए यहाँ पर आप एक कप आपने ऑयल लिया है, इसमें आप अप्रोक्सीमेटली आधा चम्मच रोजमेरी लीव्स और आधा चम्मच curry leaves, चाहे तो बढ़ा भी सकते हैं क्वांटिटी, कोई परेशानी नहीं है। और अच्छे से इसको सिम पर, बिल्कुल कम आंच पर धीरे धीरे इन्फ्यूज होने दीजिए। अगर आपको ऐसे जन है जो तेल जल जाएगा, बाल सफेद हो जाएंगे और इन सब चीज़ों के लिए पैनिक करते हैं, तो I would सजेस्ट कि आप डबल बॉयलर मेथड का इस्तेमाल कर लीजिए। थोड़ा समय लगेगा, ज़्यादा टाइम लगता है उसको होने में, लेकिन इन्फ्यूजन बहुत ही अमेजिंग होगा। अगर आपको ऐसे जन है कि आपको नहीं पता कि डबल बॉयलर मेथड से भी इन्फ्यूजन हुआ या नहीं, धूप में रख दीजिए, डायरेक्टली यू नो तेल बना के धूप में रख दीजिए एक हफ्ते धूप में, सिर्फ धूप में है, चंद्रमा में नहीं रखना है, रात को नहीं रखना है बाहर, सिर्फ धूप में रखिए, शाम को वापस अंदर ले आइए। इस तरीके से एक हफ्ते के लिए आप सन इन्फ्यूजन कीजिए और फिर इस्तेमाल में ले आइए, मतलब कमाल का ऑयल बनेगा। ये दोनों चीजें अगर आप चाहें, जैसे मैं बता रही हूँ, आप ऐसे भी कर सकते हैं, otherwise please it is all up to you, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि ऐसे ही फॉलो करना है। द ओनली थिंग इज कि पहले आपको टोनर लगाना है, इसका एब्जॉर्प्शन अच्छे से होने देना है। इसके लिए आप ओवरनाइट कर सकते हैं कि रात को लगाया, एब्जॉर्ब हो गया, सो गए, नेक्स्ट डे मॉर्निंग आपको ऑयलिंग करनी है। यही जो ऑयल हमने अच्छे से सिमर कर लिया है, इसको आप स्ट्रेन कर लेंगे, ठंडा होने देंगे, प्रेफरेबली कांच की बॉटल में आप इसको स्ट्रेन कीजिएगा।
क्योंकि प्लास्टिक बॉटल में अगेन माइक्रो प्लास्टिक की प्रॉब्लम्स होती हैं, so many other things, just avoid it. Glass container में रखिए और उसके बाद जब ये ठंडा हो जाए, अच्छे से इन्फ्यूजन हो जाए जिस वे में आपने करी है, apply it on your roots. क्योंकि ग्रोथ देख रहे हैं इसलिए मैं लेंस की बात नहीं कर रही हूँ, सिर्फ रूट पर अच्छे से अप्लाई करिए। हमेशा पहले कंघी करिए, बालों को अच्छे से सुलझा लीजिए, फिर सॉफ्ट हैंड से रूट्स पर इसको अप्लाई कीजिए। हाथों से नहीं करना चाहते हैं ड्रॉपर ले लीजिए, ड्रॉपर से अप्लाई कर लीजिए and just let it be in your roots. Done. इसके बाद बालों को बांध दीजिए तीन से चार घंटे। अगर ओवरनाइट के लिए कंफर्टेबल है तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं इस ऑयल को, कोई परेशानी नहीं है। अदरवाइज नहाने से दो तीन घंटे पहले अच्छे से लगा के हल्का हल्का मसाज, बहुत ज़्यादा चंपी करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि इतने गजब के इंग्रेडिएंट्स अपने आप ही पेनिट्रेट करते हैं। हल्का हल्का मसाज करेंगे एंड यू आर डन। अच्छे से मसाज करने के बाद बालों को बांध दीजिए ताकि थोड़ी सी एक्सरसाइजिंग हो जाए। प्लेट्स बनाते हैं तो प्लेट्स बनाइए, बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज होती है बालों के लिए। ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। एंड इसके बाद जैसे आप नॉर्मल वॉश करते हैं वैसे वॉश कर लीजिए। केमिकल चीज़ों का इस्तेमाल कम कीजिए। लीव इन कंडीशनर्स अगर घर पर बनाएं तो बहुत ही अच्छा, कंडीशनर्स का इस्तेमाल कम कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं है कि अगर आपके बाल बहुत रफ हैं तो करिए कंडीशनर्स का इस्तेमाल। इट्स नॉट कि भैया कंडीशनर्स तो बुरे होते हैं, हम क्या करें, हमारे बाल ऑलरेडी रफ हो रखे। इट्स नॉट लाइक दैट. ध्यान रखिए, बस अपने बालों के टेक्सचर को समझिए और अकॉर्डिंगली आप कंडीशनिंग करना चाहते हैं तो करिए, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं तो करिए। Answering few questions around the remedy, क्या बच्चे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। बहुत ही पोटेंट इंग्रेडिएंट्स हैं, बहुत ही जेंटली प्रिपेयर किए गए हैं, तो दोनों ही चीज़ों का जो इस्तेमाल है आप बच्चों के लिए भी कर सकते हैं। क्या इसके कोई साइड इफेक्ट हैं? बिल्कुल भी नहीं। अगर आप इंडिविजुअली किसी चीज़ के लिए एलर्जिक हैं तो आई कैनॉट से, आप पैच टेस्ट ले लीजिए, अदरवाइज जनरली ये सभी लोगों को सूट कर जाता है। इसकी शेल्फ लाइफ की अगर हम बात करें तो क्योंकि हमने ड्राइड चीज़ों का यहाँ पर इन्फ्यूजन किया है तो ये महीनों चलता है, कोई परेशानी नहीं होती है। लेकिन अगर आपने यू नो एक्चुअल लीव्स का इस्तेमाल किया है, यू नो वेट लीव्स का इस्तेमाल किया है, तो एक महीने के लिए अगर इन्फ्यूजन सही हुआ है तो ऑयल ठीक रहेगा, अदरवाइज उसमें भी वो नो फंगस वगैरह लग जाता है, वो प्रॉब्लम होती है, उसके लिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सन इन्फ्यूजन करते रहिए, कभी भी फंगस वाली परेशानी आपको होगी ही नहीं। क्या इसको हम एवरी सिंगल डे करें? बिल्कुल भी नहीं। आप इसको हफ्ते में तीन बार करेंगे और इसके अलावा कुछ नहीं करेंगे, दैट्स इट. तीन बार तो आपको ये टोनर प्लस ऑयलिंग करनी ही करनी है। इससे ज्यादा अगर कंफर्टेबल है, टाइम है, बाल यू नो कुछ ज्यादा परेशान नहीं करें, go for it, absolutely no problem. कब तक रिजल्ट्स दिखेंगे? देखिए मैंने इसको थर्टी डेज चैलेंज बोला है कुछ सोचकर, क्योंकि ग्रोथ ओवरनाइट नहीं होती है, इसीलिए तीस दिन अप्रोक्सीमेटली एक महीना, हफ्ते में तीन दिन आप कर रहे हैं, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व टाइम्स आपने इसको महीने में ट्राई कर लिया। इसके बाद आपको विजिबल चेंजेस दिखेंगे। अगर आप इसको एग्जैक्टली ऐसे ही करते हैं तो बाल सेटल होने लगते हैं, ग्रोथ आने लगती है। जो ग्रोथ आती है वो फ्रिजी नहीं होती है, सेटल्ड रहती है, and you are extremely happy, extremely happy.
यकीन मानिए, बिलीव करिए, धैर्य रखिए और फिर ट्राई कीजिए and I assure you hair growth आपकी हुई और वो भी अच्छी वाली। जी हाँ, सिर्फ ग्रोथ नहीं, डेवलपमेंट होगी आपके बालों की, जिसको आप बहुत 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 अच्छे से एंजॉय करेंगे। तो आशा करती हूँ आप सभी को ये प्रस्तुति पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगले वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और Preity Prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take good care.